Hello everyone, welcome to Magnet Brains. Myself Prateek Karn स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel magnet brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल बाकायदा फ्री ऑफ कॉस्ट। केजी से लेकर के class 12 तक का पूरा एजुकेशन सब आपको मिल जाएगा डिटेल्ड वीडियो फॉर्मेट में। और अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप जानते हैं क्या करना है आपको। Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल भी है, जा करके सब्सक्राइब कर लेना और याद से नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना। तो इससे होगा क्या ना कि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड होगा हिंदी मीडियम के चैनल पे भी इतनी ही कंसिस्टेंसी के साथ, तो उसकी जानकारियां, उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएंगे। आप किसी भी कंडीशन में कुछ भी मिस आउट नहीं करेंगे। बस एक बात का आप खास ख्याल रखें, हिंदी मीडियम के चैनल पे क्लास 6 से class 12 तक का पूरा कंटेंट अवेलेबल है। कौन कौन से स्टेट बोर्ड से सर? एमपी बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, राजस्थान बोर्ड है और दिल्ली बोर्ड है। और अगर आपको E-Notes या ई बुक्स चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगी, जा करके चेकआउट कर लेना, वहां से आप E-Notes और ई बुक्स भी अवेल कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब जरा कहानी को देंगे शुरुआत। Class 12 physics magnetism and matter के अंदर हम आ चुके हैं magnetism एंड gauss law के ऊपर। किसके ऊपर आ चुके हैं? Magnetism and gauss law. जी हाँ, मैग्नेटोस्टैटिक्स के अंदर भी गॉस का लॉ होता है, थोड़ा सा अलग होता है, हल्का सा अलग होता है, जुदा होता है। तो वो कैसा होगा, क्या होगा, वो सब चीजें पढ़ने वाले हैं। बिना समय लिए लेकर के आते हैं आपको इसके एंट्री स्लाइड के ऊपर। ठीक है, तो जरा देखें अभी क्या होता है कि भाई जब तक gauss law चलेगा ना तब तक थोड़ी थ्योरी है, उसके बाद मैं करवाने वाला हूं दो डेरिवेशन, एक है टॉर्क के ऊपर और एक है पोटेंशियल एनर्जी के ऊपर। ठीक है, तो वो दो डेरिवेशन करवाने वाला हूं। तब तक के लिए जो थ्योरी है यहाँ पे, तो वो हर एक बुलेट पॉइंट अति महत्वपूर्ण रोल प्ले करने वाला है। मैंने इससे पहले भी बहुत सारे लेक्चर्स में कहा है कि भाई अगर आपको अपनी थ्योरी शानदार करनी है, ठीक है, तो आपको क्या चाहिए, बुलेट पॉइंट पे लिखा हुआ हर एक सेंटेंस आपके दिमाग में छपना चाहिए। ठीक है, तो क्या बातें हो रही हैं जरा इस पर गौर किया जाए। According to Gauss law for magnetism, the net magnetic flux through any closed surface is always zero. क्या बोला गया? पहला ही स्टेटमेंट एकदम धुआंधार स्टेटमेंट आ गया, ठीक है, एकदम ठोस स्टेटमेंट आ गया कि gauss law के अनुसार, अब तुम मत बोलना कि सर gauss law तो होता है phi is equals to E ds cos theta, अरे वो गॉस का लॉ था इन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, यहाँ पे गॉस का लॉ magnetism में कुछ अलग है। ठीक है, है तो फ्लक्स की बात कर रहा है लेकिन अलग तरह से कर रहा है। तो according to Gauss law for magnetism the net magnetic flux, ठीक है, थ्रू एनी क्लोज सरफेस, किसी भी क्लोज सरफेस अगर आप मैग्नेटिक फ्लक्स निकालोगे तो वो हमेशा जीरो होगा। और इसका एक ही रीजन, जितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर आती है ना, उतनी ही magnetic field lines close loop से बाहर भी जा रही होती है। ठीक है, उस क्लोज सरफेस से उस क्लोज सरफेस के अंदर जितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आ रही होती हैं उतनी ही मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नेट बाहर जा भी रही होती हैं, जिस कारणवश जो टोटल फ्लक्स हो जाता है, जो टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स हो जाता है, वो शून्य के बराबर हो जाता है। आई आपको ये वाली बात समझ में? आई आपको ये वाली बात समझ में? तो वो कहते भी ना कि क्लोज लूप फॉर्म करती हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस में ये एक बहुत बड़ा पॉइंट ऑफ डिफरेंस होता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो होती है ना वो क्लोज लूप फॉर्म नहीं करती हैं, जबकि मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो होती है वो क्लोज लूप फॉर्म करती हैं।
इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो होती हैं वो प्लस के सोर्स चार्ज से ओरिजिनेट होती हैं और नेगेटिव के चार्ज पे टर्मिनेट होती हैं, ठीक है। मतलब प्लस के सोर्स चार्ज से निकलती हैं और नेगेटिव के चार्ज पे खत्म हो जाती हैं। इसलिए मैंने कहा था कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो होती हैं वो प्लस के सोर्स चार्ज से ओरिजिनेट होती हैं और नेगेटिव के चार्ज पे टर्मिनेट हो जाती हैं। लेकिन अगर आप गौर करेंगे ना मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स के ऊपर, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स अगर आप उसको आउटर बॉडी के तौर पर चेक करोगे, अगर आप किसी मैग्नेट को उसके आउटर बॉडी के तौर पे चेक करोगे तो ये रहा अपने पास, ठीक है। आपने इस मैग्नेट को चेक करा इसके आउटर बॉडी के तौर पे, तो देख भाई क्या होता है, एक साइड नॉर्थ पोल होता है, एक साइड क्या होता है, साउथ पोल होता है। एक साइड क्या होता है सर, एक साइड इसमें नॉर्थ पोल होता है और एक साइड इसमें क्या होता है, साउथ पोल होता है। अब होता क्या है कि आप ना अगर इसको आउटर बॉडी वाइज चेक करोगे तो फिर आप बिल्कुल लाजमी तौर से ये कह सकते हो कि भाई नॉर्थ से निकल रही है और ऐसे क्या है साउथ में घुस रही हैं। अगर आप आउटर बॉडी वाइज चेक करोगे तो आप बोल सकते हो कि हाँ नॉर्थ से निकल रही हैं और साउथ में घुस रही हैं, लेकिन असलियत में क्या होता है कि भाई साहब ये नॉर्थ से जो निकला है ना वो दरअसल क्लोज लूप फॉर्म कर रहा है ऐसा कुछ, ठीक है, और अंदर भी ये बाकायदा कंटिन्यूटी मेंटेन रहती है। यहाँ पर भी क्या हो रहा है, नॉर्थ से निकल रहा है ना तो ये बाकायदा यहाँ पे आकर के क्लोज लूप फॉर्म कर रहा है और अंदर भी ये कंटिन्यूटी मेंटेन्ड रहती है। तो इसलिए आप ये नहीं कह सकते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस किसी एक पर्टिकुलर पोल से स्टार्ट होती हैं या किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, किसी एक पर्टिकुलर पोल पे एंड होती हैं। इस तरह की बातें आप मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बारे में तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। They do not start और end at any particular point, magnetic field lines form the close loop, ठीक है। तो मैग्नेटिक फ्लक्स के जीरो होने के पीछे का रीजन क्या है? जितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस उस गिवन क्लोज सरफेस में एंटर होती हैं उतनी ही मैग्नेटिक फील्ड लाइंस उस गिवन क्लोज सरफेस से एग्जिट भी ले लेती हैं, ठीक है। तो जिस कारणवश मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो जीरो हो जाता है। तो this law implies that the number of magnetic field lines leaving any close surface, ठीक है, जितनी number of magnetic field lines किसी भी क्लोज सरफेस को छोड़ के बाहर निकल रही हैं वो हमेशा किसके बराबर है, number of magnetic field lines entering. <clears throat> जो मैंने अभी हिंदी में कहा था ना, उसी को बहुत ही प्यारे इंग्लिश में यहाँ पे लिख दिया गया है कि जितनी number of electric field lines अंदर आ रही हैं उतनी ही number of electric field lines, magnetic field lines, magnetic field lines बाहर जा रही हैं, तो मैग्नेटिक फ्लक्स जीरो हो जाएगा, ठीक है। नाउ इमेजिनेशन के लिए हल्का सा सरफेस एरिया वगैरह लेना स्टार्ट करेंगे। तो suppose a close surface S is held in uniform magnetic field. By uniform magnetic field का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लीजिए किसी भी स्पेस में अगर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है ना, तो उस, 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 उस पर्टिकुलर स्पेस में हर पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन जो है वो एकदम कांस्टेंट आने वाला है, ठीक है। अब इसका एग्जाम्पल जो है मैं आपको एक बार non uniform magnetic field line से दूंगा तो तुम्हें मजा आ जाएगा, तो फिर तुम्हें मजा आ जाएगा, मजा।
तो फिर तुम्हें मजा आ जाएगा। देखो भाई आया है क्या बात, अरे बहुत शानदार कलाकारी कहते हैं इसे, कलाकारी, ठीक है भाई। देख क्या हो रहा है कि यार ये तो मैंने जो बनाई है ना, this is non uniform magnetic field lines, absolutely sir, ठीक है, आपको बताने की जरूरत ही नहीं, वो देख के भी लग रहा है, ठीक है। तो ये non uniform magnetic field lines क्या है, मैंने बना दी है। अब देख क्या होता है ना, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपस में कितनी घनिष्ठ मित्रता दिखाती हैं उस पर डिपेंड करता है कि कितना स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन होगा। जैसे आप जरा यहाँ पे गौर करें, ये वाले रीजन में क्या है कि भाई मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की क्राउडिंग बड़ी ज्यादा है, ठीक है। इस वाले एरिया में क्या है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ना बहुत क्राउडेड हैं, तो जब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बहुत चिपक चिपक के चल रहे हैं, बहुत क्राउडेड स्टेट में चल रहे हैं, तो आप कहते हैं कि यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ काफी शानदार है। लेकिन अब मैं आपसे अगर यहाँ पर बात करूं, ठीक है, तो जैसे ये पॉइंट नंबर वन कहा मैंने, ये पॉइंट नंबर टू कहा। जो पॉइंट नंबर टू आप देख रहे हैं ना, वो दरअसल एक ऐसे इलाके में जा रहा है जिस इलाके में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की क्राउडेडनेस ज्यादा नहीं दिख रही है, ठीक है। मैंने क्या बोला कि पॉइंट नंबर टू जो है वो एक ऐसे इलाके में जा रहा है जिस इलाके में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की क्राउडेडनेस ज्यादा नहीं नजर आ रही है। इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड की जब स्ट्रेंथ की बात की जाएगी, इसका मतलब जब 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 मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ की बात की जाएगी तो मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ पहले वाले पॉइंट पे काफी अच्छा है और मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ दूसरे वाले पॉइंट पे जरा सा कमजोर पड़ गया बेटा, ठीक है। तो पहले वाले हिस्से में ज्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड है, दूसरे वाले हिस्से में थोड़ी सी कमजोर मैग्नेटिक फील्ड है। मेरे ख्याल में ये वाला फंडा आपके दिमाग में क्लियर तो हो ही रहा होगा, है ना। तो क्या लिखा हुआ है कि this law implies that number of magnetic field lines leaving any closed surface is always equal to the number of magnetic field lines entering the closed surface, जिस वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू जीरो हो गई है। इस बात को अच्छे से नोट डाउन कर लेना बेटा, ठीक है, इस बात को अच्छे से नोट डाउन कर लेना। छोटा सा मैं दिल यहां बना देता हूं ताकि आप समझें कि इंपॉर्टेंट है, दिल में रखने लायक बात है ये, ठीक है। उसके बाद suppose a close surface S is held in a uniform magnetic field. Uniform मैंने पूरा क्लियर कर दिया आप लोग को। Consider a small vector area element delta S of this surface, ठीक है। फिगर तो यहाँ पे बना करके रखा हुआ है ये वाला, ठीक है। एक बात मैं तुम्हें बता दूं, एरिया वेक्टर क्यों बोलते हैं भाई साहब, तो एरिया को ट्रीट करा गया है एज अ वेक्टर क्वांटिटी, और अगर आपने एरिया को ट्रीट कर लिया एज अ वेक्टर क्वांटिटी तो फिर आपको एरिया को कोई डायरेक्शन तो असाइन करनी पड़ेगी, ठीक है। तो एरिया वेक्टर जो होता है ना वो हमेशा परपेंडिकुलरली आउटवर्ड्स निकलता है। कहां निकलता है सर? एरिया वेक्टर हमेशा परपेंडिकुलरली आउटवर्ड्स निकलेगा। तो मैं इस चीज को लिख दूं यहाँ पे कि एरिया वेक्टर, एरिया वेक्टर हमेशा परपेंडिकुलरली आउटवर्ड्स निकलेगा। तो area vector is always directed, area vector is always directed perpendicularly outwards, एरिया वेक्टर जो होगा वो हमेशा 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 परपेंडिकुलरली आउटवर्ड्स निकलेगा। तो मेरे ख्याल में ये वाला फंडा जो है वो आप लोग के दिमाग में अब सुप्रीम तरह से क्लियर हो गया होगा, बोलो हाँ कि ना। तो area vector is always directed perpendicularly outwards, yes sir clear हो चुका है। चलें सर आगे बढ़ा जाए। उसके बाद क्या लिखा हुआ है भाई, तुम्हें इलेक्ट्रिक फ्लक्स याद है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या था? Number of electric field lines passing into a given surface area, ठीक है। Electric flux was given by number of electric field lines passing into a given surface area, ठीक है। और यहां पर भी ऐसी ही कुछ बात की जा रही है, बस यहां पे क्या है कि सरफेस एरिया छोटा ले लिए हैं, तो जब सरफेस एरिया छोटा ले लेंगे तो मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू भी थोड़ी सी छोटी हो जाएगी। पक्का क्लियर हो गया? This is all about electric flux, ठीक है। ये जो मसला था ना, ये जो मसला था ना, this is all about electric flux. Yes sir clear, ठीक है, यस सर क्लियर। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, summing over all small element, सारे स्मॉल एलिमेंट्स को अगर मैं जोड़ दूंगा ना तो हमें क्या मिल जाएगा भाई। देखो ये स्मॉल फ्लक्स था, ये स्मॉल फ्लक्स था एक स्मॉल सरफेस एरिया के थ्रू, एक छोटे से छोटे से पिद्दू से सरफेस एरिया के थ्रू छोटा सा फ्लक्स था। अगर सारे के सारे स्मॉल सरफेस एलिमेंट को अगर मैं जोड़ दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, टोटल फ्लक्स मिल जाएगा। मुझे क्या मिल जाएगा बेटा, मेरे को मिलने वाला है टोटल फ्लक्स, और टोटल फ्लक्स का ये रहेगा फॉर्मूला। कुछ नहीं करा है, सारे के सारे छोटे फ्लक्सेस को अपन ने जोड़ दिया, कोई दिक्कत नहीं है। All summation for all small area elements, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, summation of all the BDS. अरे कुछ नहीं कर रहा है, इसका अपन ने कर दिया समेशन, ठीक है। इस तरफ भी लगा दिया समेशन, इस तरफ भी लगा दिया समेशन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब जब आप सारे छोटे छोटे एरिया एलिमेंट्स का जब आप फ्लक्स के लिए समेशन निकालोगे तो मैंने क्या कहा था कि जब एक बड़ा सा क्लोज सरफेस बनेगा भी ना तो भी दिक्कत क्या है ना, जितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर की तरफ आ रही हैं उतनी ही मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एग्जैक्टली उतनी ही मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बाहर भी तो निकल रही हैं, तो इवेंचुअली फ्लक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो के बराबर, ठीक है। ये आ गया समझ में। तो यहाँ पे क्या है, अच्छा अगर ये जो सारे के सारे स्मॉल एरिया एलिमेंट्स हैं अगर हम उसका बेसिकली अगर इंटीग्रेशन कर देंगे ना तो भी वो एक तरह का समेशन ही तो है, ये है कंटिन्यूअस समेशन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फ्लक्स जो मिलेगा ना वो इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा B dot D S, delta S मत यूज करना, फिर डी एस यूज करेंगे। लेकिन अगेन वही वाली बात है कि है तो फ्लक्स जीरो ही ना, अगेन वही वाली बात है कि है तो फ्लक्स जीरो ही ना। तो आप फ्लक्स का फ्लक्स जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो जीरो है, आप चाहो तो उसको इस फॉर्मेट में लिख दो, ठीक है, या फिर आप सबका समेशन करके इस फॉर्मेट में लिख दो, उसको बोलते हैं अपन डिस्क्रीट समेशन, ठीक है। या तो आप सबका कंटिन्यूअस समेशन लेके इस फॉर्मेट में लिख दो, लेकिन बात समझो मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू कैसे भी लिखो लेकिन आंसर तो जीरो ही आना है। तो मेरे ख्याल में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है। This is basically the mathematical expression for Gauss law of magnetism, ठीक है। gauss law ऑफ magnetism का एक तरह से आप कह सकते हैं कि ये मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन है। बताएं क्लियर हो पाया पूरा फंडा? यस सर क्लियर हो पाया, ठीक है।
Okay okay, compare this equation with Gauss law in electrostatics. अरे अगर तुम गॉस लॉ इन इलेक्ट्रोस्टैटिक पे चले आओगे ना तो वहां पे मसला क्या होता है कि जो फ्लक्स होता है ना, देखो होगा तो वो integration of EDS cos theta ही, ठीक है, तो ई ए कॉस थीटा अपन उसको बोलते भी हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन वो बेसिकली होता क्या है, Q dash by epsilon naught, ठीक है। और यहां पे मैंने कहा था कि Q dash is the enclosed charge, Q dash is the enclosed charge, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स की वैल्यू अगर जीरो आ रही है, मेरी बात पर जरा गौर करना, अगर इलेक्ट्रिक फ्लक्स की वैल्यू जीरो आ रही है इसका मतलब क्यू डैश की वैल्यू जीरो आ रही है, मतलब गिवन सरफेस ने कोई भी चार्ज इंक्लोज नहीं करा, तो वो डाइपोल वाले केस में जरूर हो सकता है, ठीक है। मान ले गिवन सरफेस है, एक चार्ज माइनस क्यू है, एक चार्ज प्लस क्यू है, दिस इज इफेक्टिव डाइपोल, ठीक है। तो यहां पे अगर गौर किया जाए इस वाले कंडीशन में, तो यहां पे इंक्लोज चार्ज की वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो यहां पे फ्लक्स की वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, जीरो। आया समझ की नहीं आया? बताओ भैया, आया समझ की नहीं आया? इंक्लोज चार्ज की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो, तो फ्लक्स की वैल्यू भी कितनी हो जाएगी सर, जीरो के बराबर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक। लेकिन अब एक बात आप समझ रहे हो मेरी बात, देखो इलेक्ट्रिक फ्लक्स तो जीरो होगा at this particular given condition, जब एक इलेक्ट्रिक डाइपोल इसके अंदर अगर इन्वॉल्व होगा एक गॉसियन सरफेस के अंदर या किसी भी क्लोज सरफेस के अंदर, तब उस क्लोज सरफेस के लिए जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है वो जीरो होगा, लेकिन मैग्नेटिक फ्लक्स तो जीरो ही है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स को जीरो होने के लिए ये कंडीशन चाहिए कि उसके अंदर एक डाइपोल इंक्लोज होना चाहिए, तब जाके इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो है वो जीरो होता है। लेकिन मैग्नेटिक फ्लक्स तो जीरो ही है, तो अगर मैग्नेटिक फ्लक्स तो जीरो ही है, इसका मतलब क्या होता है कि सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म में अगर मैग्नेट एग्जिस्ट करेगा भी ना तो वो डाइपोल के फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। मतलब क्योंकि देखो ना यार, अगर डाइपोल के फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है तो एक पोल की स्ट्रेंथ अपन ने कितनी मान ली, एम मान ली, ठीक है, और दूसरे वाले पोल की स्ट्रेंथ अपन कितनी मान लेंगे, माइनस एम मान लेंगे, तभी जाकर के तो अपन बोलेंगे कि हाँ भैया दोनों का स्ट्रेंथ बिल्कुल सेम है, but they are behaving opposite. अरे प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन दोनों का चार्ज बिल्कुल सेम है, but they are behaving opposite. Sign convention wise proton is plus, sign convention wise electron is negative. तो वैसे ही करना पड़ता है नॉर्थ पोल में और साउथ पोल में। नॉर्थ पोल एक डाइपोल जब बनता है ना, तो डाइपोल के नॉर्थ पोल की स्ट्रेंथ और डाइपोल के साउथ पोल की स्ट्रेंथ दोनों बड़ा बराबर होती है। छोटा वाला एम क्या शो कर रहा है, मैग्नेटिक पोल स्ट्रेंथ को शो कर रहा है, ठीक है। लेकिन नॉर्थ पोल वाला अलग है साउथ पोल से, इस चीज को रिप्रेजेंट करने के लिए नॉर्थ पोल को प्लस का पोल स्ट्रेंथ देके रखा हुआ है और साउथ पोल को माइनस एम का पोल स्ट्रेंथ दे करके रखा हुआ है। आई मेरी बात समझ? पक्का? तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स तो जीरो तब होगा जब उस गिवन सरफेस के अंदर एक डाइपोल इंक्लोज होगा, तब जीरो होगा। लेकिन मैग्नेटिक फ्लक्स तो जीरो ही है, मैग्नेटिक फ्लक्स तो जीरो ही है। इसका मतलब क्या होता है कि भैया किसी भी गिवन सरफेस के अंदर सबसे छोटे से छोटा फॉर्मेट ऑफ मैग्नेट जो एग्जिस्ट करता है वो डाइपोल ही एग्जिस्ट करता है, ठीक है। जो इस बात को बिल्कुल अच्छा ठोस सपोर्ट देता है कि भैया मैग्नेटिक डाइपोल्स ही एग्जिस्ट करते हैं, magnetic monopoles are not known to exist. क्या आपके दिमाग में ये फंडा क्लियर हो पा रहा है? देखो मैग्नेटिक फ्लक्स का जो आंसर आ रहा है वो जीरो आ रहा है, इसका मतलब मैग्नेटिक डाइपोल ही कम ही इंक्लोज हुआ होगा किसी भी गिवन सरफेस के अंदर। सिमिलरली यहां देखो ना भाई, इलेक्ट्रिक फ्लक्स जीरो कब आ रहा है? जब इलेक्ट्रिक डाइपोल इंक्लोज करेंगे तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स जीरो आता है। तो वैसे ही जब मैग्नेटिक फ्लक्स हमेशा जीरो आ रहा है, मतलब हमेशा मैग्नेटिक डाइपोल ही इंक्लोज हो रहा है, मतलब मैग्नेट सबसे छोटे फॉर्मेट में भी जो एग्जिस्ट करता है वो डाइपोल का ही फॉर्मेट है, ठीक है, डाइपोल का ही फॉर्मेट है, तभी तो मैग्नेटिक डाइपोल, मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो जीरो आता है हमेशा, क्योंकि मैग्नेटिक डाइपोल ही इंक्लोज हो रहा है। और इस बात से एक बात बहुत क्लियर हो जाती है कि अगर मैग्नेटिक डाइपोल ही एग्जिस्ट करता है मतलब मैग्नेटिक मोनोपोल एग्जिस्ट नहीं करता, ठीक है। आया फंडा समझ? तो यहाँ पे वही चीज मैंने लिखी है। तो इन, इन, क्या लिखा है, the fact that magnetic flux is zero indicates that the simplest magnetic element is a magnetic dipole या करंट लूप। भाई करंट लूप भी क्या होता है? मैग्नेटिक डाइपोल ही होता है। पहले यहां पे लिख लेते हैं, The fact that magnetic flux is zero indicates that the simplest magnetic element is a dipole or a current loop. भाई ये करंट लूप को आप कैसे डाइपोल में इंक्लोज कर सकते हो, जरा ध्यान देना। करंट लूप को आप कैसे एक डाइपोल मान रहे हो, जरा इस बात पे ध्यान देना। भाई जैसे मान ले कि करंट यहां से आया, करंट जा रहा है ऐसे, कौन सा पोल है भैया? ये अपने पास क्लॉकवाइज करंट है, मतलब साउथ पोल बन रहा है, तो ये सामने से बन रहा है ना साउथ पोल, ये जो साउथ पोल बन रहा है ये सामने से बन रहा है ना साउथ पोल। अगर आप इसको चेक करोगे पीछे से तो यही करंट लूप पीछे से फिर नॉर्थ पोल दिखाई देगा आपको। बोलो हाँ कि ना? अरे मैंने एग्जाम्पल भी दिया था कि भैया अगर जैसे मान लो ये सामने से तुम्हें दिखाई दे रहा है साउथ पोल, मतलब ये होगा तुम्हारे लिए पक्का, तुम्हारे लिए तो वही हो रहा ना बेटा। ये जो मैं ऐसे ऐसे जो पूरी अगरबत्ती लगा रहा हूं, ये कौन सा पोल है बेटा तुम्हारे लिए? ये बेसिकली कौन सा पोल बनेगा तुम्हारे लिए? साउथ पोल बनेगा। क्यों? Because ये जो करंट जा रहा है ना, ये करंट जा रहा है तुम्हारे लिए, तुम्हारी बात कर रहा हूं, तुम्हारे बारे में सोच रहा हूं। ये जो करंट जा रहा है तुम्हारे लिए, ये जा रहा है सर क्लॉकवाइज करंट, और क्लॉकवाइज करंट मतलब कौन सा पोल? South pole. लेकिन एक बार जरा मेरे नजरिए से देख के चलो भाई, मुझे तो ये नॉर्थ पोल नजर आ रहा है, क्योंकि तुम्हारे लिए भले क्लॉकवाइज होगा, तुम्हारे लिए भले ही साउथ पोल होगा, लेकिन ये मेरे लिए एंटी क्लॉकवाइज है, मतलब मेरे लिए नॉर्थ पोल है। आया समझ कि नहीं आया? तो current loop is basically a magnetic dipole. Di का मतलब टू, पोल का मतलब पोलैरिटी, एक तरफ साउथ पोल एक तरफ नॉर्थ पोल, कोई दिक्कत तो नहीं है पक्का? यहां तक का फंडा समझ में आ गया? जो चीज यहां पे लिखी हुई है, क्या आपके दिमाग में ये वाली चीज शानदार तरह से बैठ रही है? यस सर, अब तो बैठ गई है, कोई दिक्कत नहीं है सर इसके अंदर, ठीक है, पक्का क्लियर है, ठीक है। तो क्या लिखा है, the isolated magnetic poles called magnetic monopoles are not known to exist, ठीक है। मतलब आइसोलेटेड मैग्नेटिक पोल्स की अकेला नॉर्थ पोल अलग कर लिया, अकेला साउथ पोल अलग कर लिया, दो magnetic monopoles are not known to exist, सुना ही नहीं कभी कि मैग्नेटिक मोनोपोल एग्जिस्ट कर सकता है, ठीक है।
All magnetic phenomena can be explained in terms of an arrangement of magnetic dipoles, ठीक है। सारे के सारे मैग्नेटिक फिनोमेना को हम एक्सप्लेन कर सकते हैं in terms of arrangement of magnetic dipoles only, ठीक है। मैग्नेटिक डाइपोल बोल लो या फिर करंट लूप बोल लो, भाई करंट लूप भी क्या होता है, मैग्नेटिक डाइपोल ही होता है, ठीक है। तो gauss law for magnetism आपको क्या बताता है? gauss law for magnetism आपको ये बताता है कि अगर आपको छोटा सा भी मैग्नेटिक फ्लक्स निकालना है तो B इंटू क्या हो जाएगा, डेल्टा एस हो जाएगा, and this is equal to zero. This is the Gauss law of magnetism, ठीक है। This is the Gauss law of magnetism का mathematical expression. Gauss law for magnetism का ये है तुम्हारे पास में मैथमेटिकल एक्सप्रेशन। बोलो हाँ कि ना? बोलिए भाई साहब, क्या आपके दिमाग में ये वाला पूरा फंडा सुप्रीम तरह से क्लियर हो पा रहा है? ठीक है, यस सर, ये वाला फंडा पूरा सुप्रीम तरह से क्लियर हो पा रहा है, ठीक है। तो Gauss law, Gauss theorem in magnetism establish that, पहली बात तो क्या है, isolated magnetic poles called monopoles do not exist. Monopoles जो है वो कभी एग्जिस्ट नहीं करते। दूसरा, in magnetism there is no counterpart of isolated free charge, ठीक है भाई। चार्ज तो देखो यार, माइनस क्यू को अलग कर सकते हो, प्लस क्यू को अलग कर सकते हो। चार्जेस में क्या होता है सर, माइनस क्यू को अलग कर लो, प्लस क्यू को अलग कर लो, तो isolated charges can exist freely, ठीक है। Magnetism में क्या होता है कि आइसोलेटेड, सुनो, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में क्या होता है कि isolated charges can exist freely, लेकिन magnetism में कोई पोल अकेला एग्जिस्ट कर जाएगा ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। तो जैसे होता है ना कि एक इलेक्ट्रिक डाइपोल का काउंटर पार्ट क्या होता है, मैग्नेटिक डाइपोल। इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी का काउंटर पार्ट क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, ठीक है। लेकिन वैसा ही कोई भी counterpart free charge carrier का नहीं है। क्यों? Individual charge carrier minus, minus Q plus Q individually exist कर लेगा, लेकिन इंडिविजुअली नॉर्थ पोल का एग्जिस्टेंस, इंडिविजुअली साउथ पोल का एग्जिस्टेंस कभी पॉसिबल नहीं होता है। तो आइसोलेटेड फ्री चार्ज का कोई भी काउंटर पार्ट मौजूद नहीं है। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा क्लियर हो गया? यस सर, क्लियर हो चुका है। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, magnetic poles always exist in unlike pairs of equal strength. भाई जब मैग्नेटिक डाइपोल की आप बात करोगे ना, तुम जरा एक काम करो, तुम एक बार सोच के देखो अबाउट इलेक्ट्रिक डाइपोल, तो वहां पे क्या था, दो चार्जेस थे, दोनों का चार्ज का मैग्नीट्यूड बिल्कुल सेम था, बस साइन कन्वेंशन ऑपोजिट थे। तो मैग्नेटिक डाइपोल में क्या हो जाएगा, दो पोल्स ऑपोजिट नेचर के होंगे, एक नॉर्थ एक साउथ, लेकिन दोनों का जो पोल स्ट्रेंथ होगा वो बराबर होगा। तो magnetic poles always exist in unlike pairs. Unlike का मतलब होता है एक नॉर्थ और एक साउथ, लेकिन unlike pairs of equal strength, दोनों का पोल स्ट्रेंथ बिल्कुल डिक्टो बराबर होगा। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया है? मैं चाहूंगा इसका पहले स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद फिर अपन कहानी में आगे बढ़ते हैं।
ठीक है भाई, तो यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया है। तो Gauss law in magnetism is all clear in our minds. अब जरा जो मैंने आपसे कहा था कि आपको दो डेरिवेशंस करवाए जाएंगे, तो उसमें से पहला डेरिवेशन क्या है, torque on a bar magnet in a magnetic field. भाई एक बात तुमको बताऊं मैं, ये जो सेटअप यहाँ बना के रखा है ना, मैं एक बार मेरा बहुत मन कर रहा है कि मैं तुम्हें एक बार ये इलेक्ट्रोस्टैटिक वाली यादें जो है वो अगर ताज़ा कर दूं, तुम्हारा मन कर रहा है भाई? यस सर, एक बार ज़रा बता दो इलेक्ट्रोस्टैटिक से कैसे रिलेट करेंगे इसको। भाई यहाँ पे ना अपने पास पॉजिटिव का सोर्स हुआ करता था, तुमने बोला बहुत बढ़िया सर, तो प्लस से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकला करती थी और नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकला करती हैं, बढ़िया सर। उसके बाद माइनस में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जाया करती थी भाई, साउथ पोल में electric field lines, south pole में मैग्नेटिक फील्ड लाइन जाया करती हैं, बहुत बढ़िया सर, ठीक है। अब सारी की सारी जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस होती हैं ना वो प्लस से निकलती हैं साउथ और माइनस में जाती हैं, प्लस से निकलती हैं और माइनस में जाती हैं, बढ़िया सर। जाने दे जाने दे जाने दे। तो ये जा रही है अपने पास क्या सारी की सारी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, भाई वहां पे जा रही है सारी की सारी क्या मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, ठीक है। और यहाँ पे ना हमने एक इलेक्ट्रिक डाइपोल को प्लेस किया था, बोलो तुम्हें याद आया क्या? यस सर आ गया याद। तो यहाँ पे हमने एक इलेक्ट्रिक डाइपोल को प्लेस किया था, this was having a charge of minus Q, this was having a charge of plus Q, ठीक है। तो भाई माइनस क्यू की तरह कौन बिहेव करता है, साउथ पोल। तो यहाँ पे रखा अपन एक मैग्नेटिक डाइपोल को, उसका साउथ पोल यहाँ पे, और प्लस क्यू की तरह कौन बिहेव करता है वहां पे, नॉर्थ पोल। कैसे बिहेव करता है भैया, प्लस से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बाहर निकलती हैं और नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बाहर निकलती हैं, that's why, ठीक है। तो वैसे ही अपन ने यहाँ पे क्या बना दिया, ये अपने पास बन गया है क्या, एक, एक इलेक्ट्रिक डाइपोल, और वहां पे क्या रखा हुआ है, एक मैग्नेटिक डाइपोल। मजे की बात क्या है कि आप इसमें प्लस क्यू को सेपरेट कर सकते हो, माइनस क्यू को आप सेपरेट कर सकते हो, लेकिन आप यहाँ पे नॉर्थ पोल को सेपरेट और साउथ पोल को सेपरेट नहीं कर सकते, इस बात का आप खास ख्याल रखें, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज थी बेटा, यहाँ ना इस तरफ शायद दिख नहीं रहा होगा आपको, लेकिन इस तरफ ना साउथ से नॉर्थ की तरफ एक एरो बना हुआ है, ठीक है। साउथ से नॉर्थ की तरफ एक एरो बना हुआ है और ये रिप्रेजेंट करता है मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट को, ठीक वैसे ही जैसे यहाँ पे एक एरो बनता था और ये रिप्रेजेंट करता था इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट को, ठीक है। ये रिप्रेजेंट करता था इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट को। क्या तुम्हें ये वाली बात समझ में आ गई? यस सर आ गई, ठीक है। अब क्या होता है, ये इस तरफ जा रही होती हैं इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरफ जा रही होती हैं क्या, इस तरफ जारी होती हैं क्या, इस तरफ जारी होती हैं सर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट और मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन के बीच में एंगल थीटा होता है, तो वैसे ही यहाँ पे electric sorry magnetic dipole moment और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में एंगल थीटा होता है, तो वैसे ही यहाँ पे इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में एंगल जो था वो थीटा के बराबर था। तो ये डायग्राम भी बिल्कुल सेम है। क्या आपको ये डायग्राम समझ में आ गया बेटा? कैसे ये एकदम रेप्लिका डायग्राम्स है? क्या आपको ये वाला फंडा क्लियर हो गया क्या? यस सर, यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया। डेरिवेशन तो मैं करवा दूंगा, ठीक है। चलो बस एक आध चीजें और देख लो यार, छोटी मोटी हैं। इतना बताओ मुझे, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट का फॉर्मूला क्या था सर? चार्ज का मॉड्यूलस इनटू सेपरेशन डिस्टेंस, जो भी इसकी लेंथ होती थी, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी लेंथ 2L है, हालांकि मैं इसकी लेंथ को 2L नहीं रहने देना चाहता मैं, क्योंकि मैं डेरिवेशन में तो <clears throat> 2A लेके चलूंगा ना, ठीक है। तो ये 2L नहीं रहेगा बेटा, ये हो जाएगा आज से 2A, ठीक है। तो यहाँ पर जब बनेगा ना इसका मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, तो उसको अपन एम से करते हैं रिप्रेजेंट, ठीक है। और देखो वहां पे चार्ज था, यहाँ पे आ जाएगा पोल का स्ट्रेंथ और यहाँ पे आ जाएगा सेपरेशन डिस्टेंस, बोले तो 2A। यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, ये वाला फंडा भी क्लियर, ये वाला फंडा भी क्लियर। मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट जो होता है वो माइनस क्यू से निकलता है, प्लस क्यू की तरफ रहता है। Sorry, electric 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 dipole moment जो होता है वो माइनस क्यू से निकलता है, प्लस क्यू की तरफ जाता है, और मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट जो होता है वो साउथ पोल से निकलता है और नॉर्थ पोल की तरफ जाता है, ठीक है। ये इस चीज को आप रिलेट कर पा रहे हैं क्या? यस सर। तो अगर मैं आपको याद दिलाऊं ना, तो यहाँ पे जो फॉर्मूला आता था पीई साइन थीटा था, पक्की बात है। तो यहाँ पर जो फॉर्मूला आएगा ना टॉर्क का, वो क्या हो जाएगा? P की जगह पे मतलब magnetic dipole moment, electric field की जगह पे मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन और साइन थीटा, बात ही खत्म हो गई, ठीक है। लेकिन डेरिवेशन कैसे करेंगे वो तो अब मैं करवाता हूं ना यहाँ पे यार, ठीक है। शुरू करें पूरी कहानी। यस सर, शुरुआत की जाए। यस सर, शुरुआत इसकी कर दी जाए सर, ठीक है। चलें, अब क्या है कि अपन के पास, मैंने मान लिया कि ये मेरे पास ना एक नॉर्थ पोल का एक बहुत ही शानदार सा खूबसूरत सा सेटअप है नॉर्थ पोल का, ठीक है। तो यहाँ से क्या निकलने वाली है सर? यहाँ से निकलने वाली है एकदम जबरदस्त तरह से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। तो नॉर्थ पोल से निकलने वाली हैं सर बहुत ही जबरदस्त तरह से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। जाने दे जाने दे जाने दे। तो ये निकल रही हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, ठीक है सर, बढ़िया, ठीक है। और इसी के सामने क्या रखा होगा भाई? इसी के सामने फिर रखा होगा यहाँ पे साउथ पोल, ठीक है। तो north pole is all done. अब आते हैं अपन साउथ पोल की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे अपन ने रख दिया है किसको बेटा? साउथ पोल को। बस दो मिनट ना, ये देखो बेटा इसको, ये इस तरफ रख दिया अपन ने किसको सर? साउथ पोल को। तो वो नॉर्थ पोल हो गया और यहाँ पे आ जाएगा कौन? साउथ पोल आ जाएगा, ठीक है। तो जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है वो नॉर्थ पोल से निकलती हैं और साउथ पोल के अंदर जाती हैं। इतना पूरा फंडा क्लियर है। अब जरा गौर करना, यहाँ पे रखा होगा एक मैग्नेटिक डाइपोल। कौन रखा होगा, क्या रखा होगा बेटा यहाँ पे? यहाँ पे रखा होगा एक मैग्नेटिक डाइपोल और उसकी जो पोल की स्ट्रेंथ होगी वो जरा समझते हुए चलना अच्छे से, ठीक है। ये रहेगा साउथ पोल, ये रहेगा नॉर्थ पोल, आप देख सकते हैं साउथ पोल रहता है और फिर नॉर्थ पोल रहता है, ठीक है। अब इसका अपन बनाते हैं पूरा सेटअप, दो मिनट ध्यान देना, अच्छे से ध्यान देना। अरे बढ़िया सर, ठीक है, ठीक है, खत्म करेंगे इसको, ठीक है। अब देखो भैया ये रहेगा अपने पास में क्या, एक बार मैग्नेट रहेगा, ठीक है। और जरा गौर करते हुए चलना कौन कौन से पोल की यहाँ पे बात होगी। ये रहेगा इसका साउथ पोल, ठीक है, ये रहेगा इसका साउथ पोल और ये वाला रहेगा इसका नॉर्थ पोल। यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है। नॉर्थ में और साउथ में क्या होता है, अट्रैक्शन होता है। नॉर्थ में और साउथ में क्या होता है सर, अट्रैक्शन होता है। तो ये साउथ वाला जो है वो नॉर्थ की तरफ रहेगा अट्रैक्टेड, और नॉर्थ और साउथ में क्या होगा अट्रैक्शन, तो ये नॉर्थ वाला इस साउथ की तरफ रहेगा अट्रैक्टेड। तो भाई जरा गौर करते हुए चलना कैसे फोर्सेस काम करेंगे, प्लीज फोकस ऑन दिस, ठीक है। भाई अपने पास एक पोल है जिसकी स्ट्रेंथ कितनी है एम के बराबर, इस पोल की स्ट्रेंथ भी कितनी है एम के बराबर। तो भैया यहाँ पे जब इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड की बात करेंगे तो वो तो बी है, तो इसका जो फोर्स काम करेगा मैग्नेटिक फोर्स वो एम बी हो जाएगा। यहाँ पर भी मैग्नेटिक पोल की स्ट्रेंथ इनटू बी हो जाएगा, क्या हो जाएगा बेटा, एम बी हो जाएगा, एम बी। यहाँ पे एम क्या होता है, मैग्नेटिक पोल की स्ट्रेंथ, और बी क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, ठीक है। ये वाला फंडा पूरा क्लियर है, यस ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। अब जरा गौर करना, ये जो तुम्हारे पास ये जो लाइन जा रही है ना, ये है तुम्हारे पास पहले वाले फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन, बोलो हाँ कि ना। और जो ये दूसरी वाली लाइन है ये क्या है तुम्हारे पास में, दूसरे वाले फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन, बोलो हाँ कि ना। यस सर ये बात तो बिल्कुल सही है, यस सर ये वाली बात तो बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे ये तुम्हारे पास है, ये तुम्हारे पास है पहले वाले फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन, ये तुम्हारे पास है दूसरे वाले फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन, ठीक है। और इसका जो सेपरेशन डिस्टेंस है ना वो होगा टू एल के बराबर। मैं इसको लिख दूं एक बार बेटा यहाँ से यहाँ तक, तो इसका जो सेपरेशन डिस्टेंस होगा ना यहाँ से यहाँ तक का, ये वाला, ये सेपरेशन डिस्टेंस जो होगा बेटा वो होगा टू एल के बराबर। ये सेपरेशन डिस्टेंस जो होगा बेटा वो होगा टू एल के बराबर, ठीक है। अब देख क्या होता है ना, इसका एक सेंटर अपन मान लेते हैं, चल यहाँ पे इसका सेंटर है, ठीक है। तो अब होता क्या है, सबसे प्यारी बात सुनना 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 सुनना, एक मैग्नेट का, एक मैग्नेट का जो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट होता है, एक मैग्नेट का जो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट होता है ना, ठीक है, ये येलो वाला क्यों बना था यहाँ पे, अरे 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 अरे, ठीक है, ये देखो क्या होता है, यहाँ पे मैं इसको पहले जरा वाइट कर दूं, कलाकारी बड़ी करनी पड़ेगी यहाँ पे, हाँ सर बढ़िया, ठीक है। अब जरा गौर करना, इसका जो ये सेंटर मान लिया आपने, ठीक है, तो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट जो होगा ना उसका वो होगा इस तरफ डायरेक्टेड, बोलो हाँ कि ना। यस सर ये बात पूरी क्लियर है। दिस तरफ, दिस तरफ क्या है, मैग्नेटिक डाइपोल का मोमेंट है, और राइट में क्या आ रहा है, मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन जा रहा है, ठीक। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि इसकी लेंथ ट्वेल्व के बराबर हो गई है, तो ये जो एंगल बनेगा ना यहाँ पे, वो एंगल बनेगा थीटा। आया समझ की नहीं आया? यस सर आ गया समझ में, ठीक है। अब मैं आपसे क्या जानना चाहता हूँ, जरा गौर करना मेरी बातों पर, अच्छे से गौर करना, ठीक है। जब आपको टॉर्क निकालना होता है ना भाई, इसके ऊपर टॉर्क तो काम कर रहा है, दिख रहा है टॉर्क काम करता हुआ सर नहीं दिख रहा। अरे भाई इस पे फोर्स राइट में, इस पे फोर्स लेफ्ट में, घूम नहीं जाएगा, ठीक है, घूमेगा सर। तो टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है, आइदर फोर्स ले लो, इसके ऊपर जो दो फोर्सेस काम कर रहे हैं उसमें से कोई सा भी एक फोर्स ले लो, आइदर फोर्स ले लो, और फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे अपन किससे, perpendicular distance between line of action of force से। बता रहा हूं, क्लियर कर रहा हूं, perpendicular distance between line of action of force, perpendicular distance between line of action of force से इसको अपन मल्टीप्लाई करेंगे। सर इसका एग्जैक्टली मतलब क्या है? तो बेटा इसका एग्जैक्टली मतलब ये है, देखो आइदर फोर्स तो क्या है, एमबी ले लो, एमबी ले लो, लेकिन perpendicular distance between line of action का मतलब ये होता है कि भाई पहला वाला लाइन ऑफ एक्शन ये रहा फोर्स का, दूसरा वाला लाइन ऑफ एक्शन ये रहा फोर्स का, तो इन दोनों लाइन ऑफ एक्शन के बीच में जो सेपरेशन डिस्टेंस है वो ये है। बोलो आया समझ? यस सर आया समझ। This angle itself is theta. भाई इसकी लेंथ थी 2L के बराबर, ठीक है यार 2L क्यों लिया मैंने इसको, मैं 2L ले लेता हूँ ना, जब मैं 2A लेके ही काम कर रहा था तो मैं इसको 2A लेके चल देता हूँ, तो इसको मैंने ले लिया 2A के बराबर। भाई जब मैं इस वाले ट्रायंगल पे फोकस करूंगा ना तो मेरे को सब चीजें क्लियर हो जाएंगी। दो मिनट बस ध्यान देना यहाँ पे, मैं जरा इस वाले ट्रायंगल को ना सब एक बार जरा यहाँ पे कर दूं सेपरेट। अरे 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 इतना कलर्स नहीं भरने भाई, ये ट्रायंगल ऐसा बन रहा है, करेक्ट? यस सर, ये वाली बात पूरी क्लियर है। भाई क्या हो रहा है, ये लेंथ है 2A के बराबर, ये एंगल है थीटा के बराबर। What I need is basically this particular thing, ठीक है। तो इसको मैं अभी x बोल देता हूं। जब मैं इसको सॉल्व करूंगा ना तो ये x is equal to जो है ना वो आ जाएगा 2a sin theta. x is equal to कितना आ जाएगा, 2a sin theta. नहीं हुआ भरोसा, ट्राई करो। देखो थीटा था, ठीक है, और मेरे को x वहां पे चाहिए था, तो एक काम कर sin theta निकाल, क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन लॉन्गेस्ट साइड। तो sin theta is x upon 2a, तो x is equal to कितना आ जाएगा, 2a sin theta. x is equal to कितना आ जाएगा, 2a sin theta. Therefore torque is equals to भाई आइदर फोर्स कितना है MB, और वो सेपरेशन डिस्टेंस कितना है 2a sin theta. आया समझ कि नहीं आया? यस सर आ गया समझ में। तो टॉर्क is equal to कितना हो जाएगा, m into two A को रखो अलग, b sin theta को अलग रखो, ठीक है। भाई एक बात जरा सुनते हुए चलना, ये जो m इंटू टू ए लिखा है ना, इसका मतलब पता है क्या होता है, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, ठीक है। छोटा वाला m क्या होता है, मैग्नेटिक पोल की स्ट्रेंथ, 2a क्या होता है, सेपरेशन डिस्टेंस। तो जो m इंटू टू ए होता है ना, इसे कहा जाता है मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, इसे कहा जाता है मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, ठीक है। तो magnetic dipole moment into B हो जाएगा, इंटू क्या हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा। तो ये अपने पास में टॉर्क हो जाएगा, ये अपने पास में क्या हो जाएगा, टॉर्क हो जाएगा। तो देयरफॉर टॉर्क को आप ऐसे भी लिख सकते हो m cross B. Therefore torque को आप ऐसे भी लिख सकते हो कि टॉर्क कितना हो चुका है सर, m cross B हो चुका है। भाई डन डना डन डन हो चुका है तुम्हारे पास में पूरा टॉर्क का डेरिवेशन। बताओ मुझे क्लैरिटी दो कि क्या तुम्हें कंफर्म हो पा रही है बात, बताओ मुझे क्लैरिटी दो कि कंफर्म हो पा रही है बात।
क्लियर? चलो बहुत बढ़िया। तो टाउ अपने पास आ चुका है M B sine theta, torque आ चुका है एम बी साइन थीटा, ठीक है। अब आते हैं इसके लास्ट डेरिवेशन के ऊपर। तो ये टॉर्क वाला इज ऑल डन। अगर तुमने इसका स्क्रीनशॉट नहीं लिया था तो आई वुड रिक्वेस्ट यू कि इसका आप स्क्रीनशॉट लेंगे और लिख लेंगे कि थीटा कौन सा एंगल होता है। Theta is the angle made between magnetic dipole moment and magnetic field का इंडक्शन। तो अब मैं यहाँ पे सीधे जो मेन फॉर्मूला है वो आ गया है tau is equals to M B sine theta, therefore torque vector quantity is equals to m magnetic dipole moment vector quantity cross b magnetic field का इंडक्शन, ठीक है। तो अपन यहाँ पे क्या लिख देंगे कि theta is the angle, theta क्या है तुम्हारे पास, थीटा इज द एंगल, किसके बीच का एंगल है, तो theta is the angle made between magnetic dipole moment and external magnetic field का induction, and external magnetic field का इंडक्शन। जल्दी इसको नोट डाउन कीजिएगा, उसके बाद फिर अपन कहानी में आगे बढ़ने वाले हैं। इसके बाद फिर अपन निकालने वाले हैं डेरिवेशन फॉर पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। हो गया टॉर्क वाला फंडा पूरा क्लियर, यस सर। अब आ जाओ अगले वाले केस के ऊपर, potential energy of a magnetic dipole in external magnetic field क्या होती है ये? तो यहाँ पे पहली बात तो डेफिनेशन लिखा हुआ है कि the potential energy of a magnetic dipole, the potential energy जिसको अपन यू से करेंगे, बड़े वाले यू से करेंगे represent, of a magnetic dipole in a magnetic field, किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में अगर किसी मैग्नेटिक डाइपोल को रख दिया है तो this is defined as the energy possessed by the dipole, This is defined as the energy possessed by the dipole due to its particular position in the field, ठीक है। किस पर्टिकुलर ओरिएंटेशन पे, किस एंगल ऑफ ओरिएंटेशन पे रखा हुआ है उस पर डिपेंड करता है what is the potential energy of the dipole, ठीक है। चलें जरा कहानी को शुरुआत देते हैं। देखो पोटेंशियल एनर्जी को हम करते हैं यू से रिप्रेजेंट, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी को हम करते हैं किससे रिप्रेजेंट बेटा? पोटेंशियल एनर्जी को हम करते हैं यू से रिप्रेजेंट, ठीक है। अब जरा गौर फरमाते हुए चलना अच्छे से। देखो भाई, वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, तो टाउ इनटू क्या हो जाएगा? D theta. अगर डिस्प्लेसमेंट छोटा है तो वर्क भी हो जाएगा छोटा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो D W is equal to tau का फॉर्मूला क्या होता है? पी साइन थीटा, और बगल में क्या आ जाएगा? डी थीटा आ जाएगा। तो अपन एक काम करेंगे, अब अपन करते हैं इसको इंटीग्रेट, ठीक है। तो इसमें अपन लिख देंगे कि इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, तो जैसे आप इसको इंटीग्रेट करेंगे ना बोथ साइड्स, तो क्या मिलने वाला है, जरा गौर करें। इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, तो जैसे आप इसको इंटीग्रेट करेंगे बोथ साइड्स तो क्या मिलने वाला है, जरा ध्यान देना अच्छे से। तो D W is equals to P E हो जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा साइन थीटा, ठीक है, और बगल में कौन आ रहा है डी थीटा। अब जरा ध्यान देना कैसे होगा इसका प्रॉपर इंटीग्रेशन। डी डब्ल्यू का चलेगा इंटीग्रेशन, भाई पी तो कांस्टेंट है ना, मुझे कैसे पता, यहाँ पे लिखा हुआ है डी थीटा, तो डी थीटा लिखा हुआ है इसका मतलब थीटा इज द वेरिएबल, तो theta is the variable, so sine theta is the variable, ठीक है। अब इसकी जो लिमिट्स यहाँ पे लगने वाली हैं वो क्या लिमिट्स लगने वाली हैं, जरा इस बात पे आप गौर फरमाएंगे तो मजा आ जाएगा। साइन थीटा की जो लिमिट्स है देखो भैया कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, थीटा इनिशियल से थीटा फाइनल तक। जब थीटा इनिशियल पे रखा हुआ है तो कोई वर्क डन नहीं करा होगा, जब थीटा फाइनल पे रखा हुआ है तो डब्ल्यू वर्क कर दिया होगा, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है सर। अब जब करेंगे अपन डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन तो what we get is W. जब करेंगे अपन कॉस, सॉरी साइन थीटा का integration then what we get is minus का कॉस थीटा, तो माइनस को रखो बाहर, then what we get is minus का कॉस थीटा, और लिमिट्स अभी भी क्या है, थीटा इनिशियल से थीटा फाइनल, ठीक है। और आप जानते हैं what is theta initial, magnetic dipole moment और मैग्नेटिक फील्ड के इंडक्शन के बीच में जो एंगल बनता है ना वो है तुम्हारे पास में थीटा इनिशियल। अब अगर मैंने वर्क करके इसके एंगल को चेंज कर दिया तो अब जो एंगल बन गया है दैट इज थीटा फाइनल, ठीक है। यहां तक का फंडा पूरा क्लियर, यस यहां तक का फंडा पूरा क्लियर, ठीक है। चलो कलर चेंज करें पेन का। अब देखो भैया upper limit minus lower limit, भाई वर्क क्यों निकाल रहा हूं, बिकॉज मैंने हमेशा कहा है अगर आपको कभी भी एनर्जी निकालनी है तो just focus on the amount of work done. जितना वर्क आपने करा वही सिस्टम के अंदर स्टोर हो जाएगा उसकी एनर्जी के फॉर्म में। क्या आपको यहां तक का फंडा सुप्रीमली क्लियर है? क्या आप लोग के दिमाग में यहां तक की कहानी सुप्रीमली क्लियर है? यस सर, यहां तक की कहानी पूरी क्लियर है। तो W minus zero is equal to कितना हो जाएगा, माइनस का पीई, उसके बाद क्या हो जाएगा upper limit minus lower limit. तो भाई वैसे क्या होता है कि मैक्सिमम जगहों पे जब आप फॉर्मूला देखते हैं ना तो आपके पास में आता है फाइनल माइनस इनिशियल, लेकिन ये ऐसी जगह है माइनस को अंदर फेंक दोगे तो ये ऐसी जगह है जहां पे फॉर्मूले में इनिशियल माइनस फाइनल आता है। क्या आपको ये वाला फंडा समझ में आ गया? ठीक है। और अगर मैं आपसे बोलूं ना कि मान लीजिए अगर थीटा इनिशियल नहीं गिवन है, थीटा इनिशियल नहीं गिवन है, तो फिर बाय डिफॉल्ट आप क्या लेके चलोगे, तो जरा ध्यान देना, बाय डिफॉल्ट वैसे अगर थीटा इनिशियल गिवन होगा तो जो गिवन होगा वो लेके चलना, लेकिन अगर गिवन नहीं होता है कोई वैल्यू तब आप जाते हैं बाय डिफॉल्ट सिनेरियोस के ऊपर। और बाय डिफॉल्ट होता कैसा है, by default we have to start from zero potential energy position, we have to start We have to start from the position, we have to start from the position of zero potential energy. We have to start from the position of zero potential energy. We have to start from the position of zero potential energy. और यार जीरो पोटेंशियल एनर्जी का पोजीशन क्या होगा, जरा गौर करना बेटा। जीरो पोटेंशियल एनर्जी का पोजीशन ये है कि theta initial is equals to कितना है भाई, 90 डिग्री। थीटा इनिशियल को जीरो मत लेना, पता है क्यों भाई? आपको स्टार्ट करना है from the position of zero potential energy, zero potential energy not zero angle, ठीक है। We have to start from the position of zero potential energy. तो भैया फंक्शन है कॉस थीटा का और energy is basically a function of cos theta over here. तो एनर्जी जीरो कब होगी? जब कॉस थीटा जीरो होगा। और कॉस थीटा जीरो कब होता है? जब थीटा की वैल्यू कितनी होगी? 90 डिग्री। तो by default we have to take theta initial as 90 degree. क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया? तो जब ये वाला फंडा क्लियर हो चुका है तो देयरफॉर मैं यहाँ पे आपके लिए एक चीज कंफर्म कर दूं आपको कि ये जो आप वर्क निकाल रहे हो ना, यही वर्क जो आप निकाल रहे हो ना, यही वर्क तुम्हारे पास क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी होता है। ये जो आप वर्क निकाल रहे हो ना, यही वर्क सिस्टम के अंदर स्टोर हो जाएगा उसकी पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में। अब फंडा क्लियर है? ये जो आप वर्क निकाल रहे हो ना, यही वर्क सिस्टम के अंदर स्टोर हो जाएगा उसकी पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में। डन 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 हो चुकी है पूरी चीज, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी है तो absolutely unit is going to be joules, ठीक है। जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लेंगे यार, ये वाला फंडा आपके लिए पूरा सुप्रीम क्लियर कर दिया है, पक्का हो गया clear. 3 2 1 ready go, super clear, super done, yes sir. ये हो चुका है अपना पूरा क्लियर, ठीक है। और ये था इसका डेफिनेशन, ये भी आप लोगों ने नोट डाउन कर ही लिया होगा, ठीक है। तो this was about magnetism and Gauss law. उम्मीद करता हूं कि आपको ये लेक्चर बहुत ही शानदार तरह से पसंद आ गया होगा, आपको लगा होगा कि ये वीडियो ने आपकी हेल्प करी है। तो अगर सच में इस वीडियो ने आपकी हेल्प करी है, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल था, तो इस वीडियो को जरा लाइक करें, अपना प्यार बरसाएं इस वीडियो के ऊपर। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस वीडियो को फैला दो अपने सारे दोस्तों में, सारे मित्र मंडल को बता दो कि Magnet Brains के चैनल पे प्लेलिस्ट अगर आप चेक करेंगे Physics की तो उसमें क्या-क्या शानदार चीजें ऐड हो चुकी हैं और क्या जबरदस्त चीजें आप तक और भी जल्द से जल्द पहुंचने वाली हैं। अगर आपका कोई भी फीडबैक है या सजेशन है, तारीफ है या बुराइयां हैं या जो कुछ भी है, उसको आप बड़े ही प्यार भरे शब्दों में अपनी सारी बातें मुझ तक पहुंचा सकते हैं यूजिंग द कमेंट सेक्शन, ठीक है। आई मेरी बात समझ में? इसी के साथ खत्म करते हैं इस पूरी क्लास को। और जैसे कि आप सब जानते हैं कि Magnet Brains जो प्रोवाइड करता है वो है English medium as well as Hindi medium वाली classes with entire full complete syllabus coverage, CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board और वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। इसके अलावा अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप Magnet Brains के ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। Thank you so much.